ते नमस्कार जेवन रास्तान निज में आपका स्वागत है और मैं हूं जितेंदर मेर्ता सिटी में महीला के साथ मार्पिट का वीडियो हुआ वाइरल अगरो अल कोईट सेंटर का है मामला मेर्ता सिटी कोईट सेंटर में करोना संदिक महीला मरीज के साथ मार्पिट करने का मामला सामना है प्राप जानकारी के नुसार वाइरल वीडियो में मेर्ता रोड जीर पी प्लिस के एक प्लिस कर्मी द्वारा महीला के साथ मार्पिट कर रहा है मेर्ता सिटी के कोरोना कोविट सेंटर से वायरल हुए वीडियो में मेर्ता सिटी की अगरवाल कोलेज के उपरी मंजिल पर बने कोविट आइसोलेशन वाड के बाहर महिला खड़ी नजर आ रही है ड्यूटी पर तेनात एक पुलिस कर्मी वा महिला से बैस होती है कुछ देर बाद पुलिस कर्मी ने महिला को डंडे मारने लगा वीडियो में महिला रैम की भीक माग रही है कुछ देर बाद महिला करमचारी पुलिस कर्मी से डंडा देते नजर आती है पीडित महिला को महिला करमचारी वे पुलिस करमी दूसरे वाड के तरफ ले जाते हैं पीडित महिला वीडियो के अंद तक रोती नजर आ रही है महिला के साथ मारपिट वाला वीडियो वाइरल होने के बाद क्या पुलिस एक्षन लेती है या नहीं ये देखने वाली बात होगी जब काल सेंटर इंचार डॉक्टर सुषित कुमार दिवाकर से बात की तो उन्होंने बताये कि जब किसी व्यक्ति को पुलिस हिराशत में लेती है तो उसका करोना टेस्ट कराना जरूरी होता है इसी तरह इसमाहिला को 4 अगस्त को कोईट सेंटर लाया गया जिसका करोना टेस्ट हुआ कुछ दिनों बाद इसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई तो इससे डिस्चार्ज कर दिया गया जो वीडियो वाइरल हुआ है वो मेरे पास अभी तक आया नहीं है मेरता सिटी से तेजाराम लाडनवा की रिपोर्ट मेरता सिर्ण आई से तेजाराम लाडनवा की रिपोर्ट